हाय दोस्तों, चलिए आज देखते हैं सीलिंग फ़ैन का कनेक्शन। ये वीडियो देखने के बाद आप कोई भी फ़ैन हो आप आराम से लगा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। फ़ैन को आराम से बॉक्स से निकाल लीजिए। फ़ैन का जो राउंड वाला इंसुलेशन कवर है उसको घुमा के उसके ऊपर फ़ैन को रख दीजिए, नहीं तो आपका फ़ैन का जो बेस है वो स्क्रैच होने का चांसेस हैं। तो इसलिए उसका ऊपर में रख के काम करेंगे तो कोई भी खर्च नहीं आएगा। ये जो रॉड देख रहे हैं वो फ़ैन का डाउन रॉड है। आपका घर अगर ज़्यादा हाइट हो आप उसे भी बड़ा वाला रॉड लगा सकते हैं। बड़ा वाला रॉड लगाने से आपका फ़ैन थोड़ा ज़्यादा डाउन होके रहेगा और आपको ज़्यादा हवा मिलेगा। ये जो डाउन वाला रॉड है उसमें 4 ठो होल नीचे रहता है और 4 ठो ऊपर में रहता है। ऊपर वाला जो 4 है उसमें 2 ठो आपका वायर निकलने के लिए और 2 ठो आपको बोल्टिंग करने के लिए, ठीक है। नीचे का भी वही है। डाउन रॉड को थोड़ा फैन का शाफ्ट में घुसा के देख लीजिए, उसके लिए वो सूटेबल है कि नहीं। ये वाला मार्केट से ख़रीदे है ना, वो सूटेबल नहीं होगा तो दूसरा लाना पड़ेगा। फैन के साथ में जो आता है वो इसके लिए सूटेबल है, ठीक है। डाउन रॉड का जो हाइट है उससे 1 फुट बड़ा वायर काट लीजिए। फैन में एक जॉइंट रखेंगे, जिस टाइम फैन ख़राब होगा उस टाइम उधर से निकाल के लेंगे रिपेयर करने के लिए, ठीक है। फैन के लिए आप 1 स्क्वायर mm या 1.5 स्क्वायर mm का वायर डालेंगे तो बहुत अच्छा होगा। वायर को आराम से डाउन रॉड में डाल लीजिए, जिससे कोई चोट ना लगे। चोट लगेगा तो आपका वायर डैमेज हो जाएगा और बॉडी में शॉर्ट हो जाएगा। जब टच करेंगे तभी शॉक लगेगा, ठीक है। तो आराम से डाल लीजिए। वायर का जो इंसुलेशन है उसे थोड़ा कट कर दीजिए, डाउन रॉड में डालने के लिए इजी रहेगा। वायर को एक साइड में होल में निकालिए और दूसरा साइड में मेन वाला होल में रहने दीजिए, क्योंकि आपको टॉप कैनोपी लगाना है, ठीक है। आप चाहें तो पहले भी कैनोपी लगा सकते हैं, ठीक है। ये वाला जो वायर है वो 2.5 का है, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रहा है उसे करने के लिए, ठीक है। आप 1 का डालिए। वायर को निकालने के बाद थोड़ा मेजर कर लीजिए आपको फ़ैन में कितना वायर चाहिए। आपका जो फ़ैन का कनेक्टर है उधर थोड़ा सा लूपिंग रखिए, बाकी ऊपर रहने दीजिए। वायर का मेजरमेंट हो गया, अभी कुछ दिक्कत नहीं है, आराम से लगा सकते हैं, ठीक है।
चलिए टॉप और बॉटम का जो कैनोपी है उसे लगाते हैं पहले। देखिए ये वाला जो वायर है फैन का रॉड का बीच में है, इसीलिए आपको इजीली कैनोपी डाल सकते हैं, ठीक है। साइड में निकाल लेते हो तो आपको वायर निकालना पड़ता, उसके बाद कैनोपी घुसता। बॉटम वाला कैनोपी लग गया, टॉप वाला भी लगा लेते हैं। चलिए अब डाउन रॉड को फैन का शाफ्ट के साथ ज्वाइंट कर देते हैं नट बोल्ट के साथ में। ये वाला जो नट बोल्ट का सेट है उसे हैंगर क्लैम्प बोलते हैं, ठीक है। चलिए फैन का जो डाउन रॉड है उसको बेस के साथ टाइट कर लेते हैं पहले। अभी आपको डबल not दे रहा है सेफ्टी के लिए, लेकिन आपको डबल not use करना है, नहीं तो एक एक के टाइट कर देंगे तो हो जाएगा, ऐसा नहीं है, आपको डबल करना है। फैन जो है वो मूवमेंट पार्ट्स है, वो हर टाइम घूमेगा। घूमने के टाइम में आपका जो बोल्ट का नट है वो लूज होने का बहुत चांस है। ये वाला पिन जो है उसको यूज करेंगे तो नट को आगे जाना ही नहीं देगा, जाना नहीं देगा तो आपका फैन गिरेगा नहीं, ठीक है। इसलिए उसको मोस्टली यूज करना पड़ेगा, ठीक है। नट बोल्ट को अच्छे से टाइट कर दीजिए, उसके बाद पिन को टाइट कर दीजिए, ठीक है। और प्लायर में थोड़ा सा बेंड कर दीजिए जैसे कि वो निकलेगा नहीं। चलिए अभी फैन का कनेक्शन करते हैं, ठीक है। फैन का जो वायर है वो तीन ठो इनपुट है, ठीक है। एक स्टार्टिंग वाला, एक रनिंग वाला और एक कॉमन है, ठीक है। कोई भी मोटर हो वो उसको घुमाने के लिए आपको दो फेस की ज़रूरत होता है, ठीक है। इसलिए हम लोग को कैपेसिटर लगाना पड़ता है। जिसमें आपकी कैपेसिटर लगा हुआ है वो एक स्टार्टिंग वाइंडिंग है और एक रनिंग वाइंडिंग है, ठीक है। और ऊपर वाला जो वायर है वो न्यूट्रल है। तो चलिए हमारा जो स्टार्टिंग वाइंडिंग है उसमें फेज को कनेक्ट कर देते हैं। आपका जो रनिंग वाइंडिंग है उसे कैपेसिटर के थ्रू में सप्लाई मिल जाएगा। नीचे वाला आपका स्टार्टिंग वाइंडिंग, बीच वाला आपका रनिंग वाइंडिंग, ऊपर वाला जो है न्यूट्रल है। चलिए न्यूट्रल को भी कनेक्ट कर देते हैं, हम लोग का फैन का कंप्लीट हो जाएगा कनेक्शन। उसके बाद जो भी टर्मिनल है सबको थोड़ा थोड़ा टाइट कर दीजिए, कहीं लूज रहेगा तो वो स्पार्क होके आपका फैन डैमेज होने का बहुत चांसेस रहता है, ठीक है। तो इसलिए आपको सारे जो टर्मिनल है उसको थोड़ा थोड़ा टाइट कर देना चाहिए, ठीक। उसके बाद कैपेसिटर को अपना स्टैंड में लगा दीजिए और जो कैनोपी है उसे नीचे डाल दीजिए। चलिए फैन का ब्लेड लगाते हैं। आपका जो यहाँ पे दो दो बोल्ट टाइट हुआ है उसको खोलना है, जहाँ पे सिंगल है उसको मत खोलिएगा, वो वाला आपका फैन को जो बेस है ना उसको टाइट करने के लिए, ठीक है।
ये वाला जो इंसुलेशन वाला जैसा देख रहा है, ये वाला जो पट्टी है उसको फैन का ब्लेड के नीचे लगाना, क्योंकि अब जो फैन का ब्लेड टाइट करेंगे वो धीरे धीरे फैन का जो कलर है वो डैमेज हो जाएगा। उसके बाद जो बॉडी है उसमें रस्ट लगेगा। ये वाला जो पट्टी आप यूज करेंगे तो कलर डैमेज नहीं होगा, रस्ट नहीं होगा, आपका फैन अच्छा रहेगा, ठीक है। तो उसको यूज करना है। ऐसे ही पट्टी लगा के आपका जितना भी ब्लेड है, 3 ब्लेड 4 ब्लेड का पंखा हो, उसको टाइट कर दीजिए अच्छे से। ब्लेड लगाने के बाद और एक बार जितने भी बोल्ट हैं सबको फाइनल टाइट मार दीजिए, ठीक है। टाइट होने के बाद आपका जो बॉटम वाला कैनोपी है उसको डाउन कर दीजिए। हम लोग का कनेक्शन कंप्लीट हो गया। चलिए अभी ऊपर वाला जो 2 वायर है पावर वाला, उसको अपना जो होल है उधर निकालेंगे। ऊपर वाला जो होल रहेगा आपका नट बोल्ट के लिए, इसलिए नीचे वाला होल में निकाल दीजिए दोनों वायर को। पतला वायर नहीं था इसलिए मोटा वायर डाल रहा हूँ, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रहा है, ठीक है। लेकिन आप 1 का नहीं तो 1.5 का वायर डालिए, नहीं तो आपका जो केबल है वो छिल जाएगा, ठीक है। सीलिंग में जो आपका फेज न्यूट्रल अर्थिंग है उसको मार्किंग कर लीजिए पहले। उसके बाद फैन को उठा के आपका जो सीलिंग वाला जो जेबी बैठाए थे फैन लगाने के लिए, उसमें एक हैंगर क्लैंप होता है जो लगाए थे नीचे में, वो वाला क्लैंप्स के मदद से फैन को टाइट कर दीजिए, ठीक है। सेम प्रोसेस है, उसको टाइट करेंगे, उसका पिन लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद कनेक्शन करेंगे। फैन का जो नट बोल्ट है उसमें 12 तरह का स्पैनर लगता है, ठीक है। आपको 2 स्पैनर का ज़रूरत होगा टाइट करने के लिए, ठीक है, नहीं तो वो घूम जाएगा। एक तरफ टाइट करेंगे दूसरी तरफ वो घूम जाएगा, फ़ायदा कुछ नहीं है। नट बोल्ट को अच्छी तरह से टाइट कर दीजिए। उसके बाद उसका जो सेफ्टी पिन है उसको डाल दीजिए और थोड़ा उसको बेंड कर दीजिए। बेंड नहीं करेंगे तो वो निकलने का भी चांसेस रहता है, ठीक है। चलिए अभी कनेक्शन देखते हैं। कनेक्शन जो है वो पूरा इजी है। देखिए ये वाला न्यूट्रल है, आप जो मार्किंग किए थे ये वाला फेज है, ठीक है। न्यूट्रल और फेज को कनेक्ट कर दीजिए और आप जो अर्थिंग का मार्किंग किए थे वो वाला फैन का बॉडी में आप टाइट कर दीजिए। ये वाला देखिए नट बोल्ट है, उसके साथ फिक्स कर दिए हैं आपका अर्थिंग, तो आपका काम हो गया, ठीक है। अभी आपका जो कवर है मतलब कैनोपी है उसको ऊपर उठा दीजिए। आपका जो कनेक्शन है वो कैनोपी के बीच में रह जाएगा, नीचे से नज़र नहीं आएगा, तो आपका लुकिंग बहुत अच्छा दिखेगा। चलिए स्विच बोर्ड में फैन का रेगुलेटर और स्विच कनेक्शन करेंगे, उसके बाद फैन को चालू करेंगे, ठीक है।
रेगुलेटर में आपका दो ठो वायर होता है, ठीक है, एक इनपुट और एक आउटपुट, ठीक है। एक को स्विच के साथ कनेक्ट कर दीजिए और एक आपका जो फैन का वायर रहेगा उसमें कनेक्ट कर दीजिए, और जो न्यूट्रल वाला वायर है उसको डायरेक्ट दे देंगे, ठीक है। पहले वन वे स्विच का कनेक्शन सीखे थे, उसके हिसाब से आप ये भी कनेक्शन कर दीजिए, सारे स्विच सेम है, ठीक है। नीचे में जो रेड कलर का वायर है वो आपका फेज वाला लाइन है, ठीक है। स्विच को ऑन करेंगे, रेगुलेटर को पावर आ जाएगा और रेगुलेटर को आप यूज कर सकते हैं स्पीड कंट्रोल के लिए, ठीक है। वो ऑन रहेगा तो आपका दूसरा वाला जो वायर है उधर पावर जाएगा और फैन का स्पीड उसके हिसाब से चलेगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, अभी कनेक्शन कंप्लीट हो गया, बोर्ड को फिक्स कर देते हैं। ये देखिए 4 नंबर स्पीड में इतना फास्ट है तो 5 नंबर में कितना होगा, चलिए देखते हैं 5 नंबर डाल के। ये वाला पंखा का ओरिजिनल साउंड है, लगता है जैसे कोई भूचाल आ गया हो। ये वाला we guard का हाई स्पीड फैन है जिसका RPM 400 है और उसका प्राइस 2750 के अंदर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।